हेलो फ्रेंड्स, चलिए कुछ अच्छा खाते हैं गर्मा गर्म मटर पुलाव बनाते हैं। तो बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है। रायते के साथ तो इसका स्वाद और भी बढ़ जाता है। तो मटर पुलाव को बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे महीन किस्म का चावल। तो मैंने स्पेशल पुलाव वाला चावल लिया है। सबसे पहले चावल को हम वाश करेंगे और आधा घंटा पहले इसको वाश करके रख देंगे, भिगोना नहीं है, इससे चावल खिले खिले बनेंगे। पुलाव बनाने की सबसे खास ट्रिक है ये। चावल में पानी डालने के बाद हल्के हाथों से चावल को मलेंगे, इससे जो चावल की पॉलिश होती है या थोड़ी बहुत गंदगी भी होती है वो निकल जाती है और चावल बिल्कुल साफ़ सुथरे हो जाते हैं। तो चावल को धोने के बाद में इसको हम रख देंगे इसी तरह से। देखिए चावल अच्छे से साफ़ हो गए हैं। और अब हम लेंगे कोई भी कढ़ाई, कुकर या पैन जिसमें हमको पुलाव बनाना है। या तो पुलाव किसी ऐसे बर्तन में बनाएं जिसमें हम अच्छे से कवर कर सकें पुलाव को पकने के लिए। तो पुलाव को बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे दो चम्मच घी और इसको गर्म होने देंगे। देसी घी और ख़ास मसालों के साथ जो पुलाव बनता है उसका स्वाद तो क्या कहना। तो घी गर्म हो गया है, इसमें मैंने तीन डाल दी है साबुत लाल मिर्च, आधा चम्मच के लगभग जीरा, दो से तीन इलायची को खोल करके मैंने डाल दिया है और एक ली है बड़ी इलायची और एक दालचीनी का टुकड़ा। सारे मसालों को 20 सेकंड भुनने के बाद मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज को पतले पतले स्लाइस में कट किया है, डाल देंगे और प्याज को भी इस तरह से भुनेंगे। इससे पहले भी मैंने पुलाव की कई रेसिपीज आपके साथ शेयर की हुई है, जैसे सोयाबीन पुलाव, बिना प्याज के मटर पुलाव और पनीर पुलाव की रेसिपी भी है, तो मैं लिंक दे दूँगी डिस्क्रिप्शन में, आप चाहें तो चेक कर सकते हैं। तो प्याज सॉफ्ट हो गए हैं, इसको हल्का सा हम उलट पुलट देंगे और इसके साथ ही इसमें दो से तीन हरी मिर्ची को मैंने कट किया है, तो हरी मिर्ची भी इसमें डाल देंगे। साथ ही में एक गाजर को कट किया है, गाजर भी डाल देंगे। और पुलाव की सबसे ख़ास इंग्रेडिएंट जो है वो है मटर, तो एक कटोरी मटर मैंने लिया है, मटर भी इसमें डाल देंगे। तो इन सब्जियों को घी में हल्का सा उलट पुलट लेंगे, भूनना बिल्कुल भी नहीं है, या तो आप चाहें तो एक मिनट के लिए भून भी सकते हैं। तो अभी हम धुला हुआ चावल इसमें डालेंगे और चावल के साथ डालेंगे इसमें पानी। तो मैंने जितना चावल लिया है उसका डबल पानी लेंगे। आधा बाउल चावल है तो इसमें एक बाउल हम पानी डालेंगे। उससे पहले हम सब्जियों को इस तरह से मिक्स कर लेंगे चावल के साथ, जिससे कि पुलाव में चारों तरफ सब्जियां अच्छे से फैल जाएं। तो आप जब भी चावल बना रहे हो या पुलाव बना रहे हो तो इस बात का खास ध्यान रखें कि चावल का डबल पानी हम लेंगे तो चावल बिल्कुल खिले खिले बनेंगे, परफेक्ट बनेंगे। और एक ख़ास बात और, इस पुलाव में मैंने पीसे हुए मसालों का प्रयोग बिल्कुल भी नहीं किया है। साबुत खड़े मसाले मैंने लिए हैं, उसका फ्लेवर पुलाव में अच्छे से आ जाएगा। पानी डालने के बाद कलछी या स्पैचुला से इस तरह से हम चावल को तली में चला लेंगे और साथ ही में डालेंगे हम स्वाद के अनुसार नमक और पुलाव को ढककर पकने देंगे लगभग 10 मिनट के लिए। तो 10 मिनट हो गए हैं। 10 मिनट के बाद देखिए बहुत ही खिले खिले पुलाव बनकर के तैयार हो गए हैं।
इस पुलाव को आप अपनी मनपसंद किसी भी तीखी या खट्टी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं, या तो रायते के साथ, तो इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा होता है। या तो इसे आप किसी भी मसाला सब्जी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो पुलाव तैयार है। फिर भी हम इसे दो मिनट के लिए ढक कर के छोड़ देंगे इसी तरह से। दो मिनट के बाद हम सर्व करेंगे। तो पूरे पाँच मिनट के बाद मैंने पैन का ढक्कन हटाया है और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है पुलाव से। तो मैंने इसे परोसा है रायते के साथ। इसी के साथ अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ रेसिपी pitaara चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने फैमिली मेम्बर्स, अपने फ्रेंड ग्रुप में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आपको पुलाव किसके साथ खाना पसंद है कमेंट करके ज़रूर बताइए। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के।